हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू अवर यूट्यूब चैनल आज के इस वीडियो के अंदर हम आपके लिए लेकर आए हैं पोस्ट आफिस की बहुत सारे स्कीम जिनके इंट्रेस्ट रेट चेंज हुए हैं ये इंट्रेस्ट की स्ट्राइप से मिलने वाले हैं इसके उपर या क्यको टाइम डिपॉजित नाम से जानते हैं जिसमें आपको बोहुत सारी टाइप से इंट्रेस्ट मिलता है लिसमें चेंज कर सकते हो थाप यहाँ पर आप एक साल करते हो उसमें 6.9% हैं दू साल के लिए करते हो चिए लिए 7.1% हैं पानसाल के लिए deposit करते हो तो 7.5% है बागी सारे इंट्रेट से में बट आप तीन साल के लिए जो deposit करते हो उसमें पहले 7% इंट्रेट मिलता था अभी के टाइम में 7.1% कर दिया गया है इसी के बाद अब हम आ जाते हैं पान साल के लिए जिसमें जो आप recurring deposit करते हो उसमें आप 6.7% का interest rate मिल रहा है इसके बाद हमारा आ जाता है senior citizen saving scheme जिसमें आप देखोगे तो इस समय में 8.2% का interest rate मिल रहा है जो कि आपके लिए काफी जादा फायदे मन्द है अगर आप senior citizenship पाली scheme open करते हो monthly income account की बात करते हैं तो इसमें 7.4% है and national saving certificate में 7.7% का इस समय interest rate मिल रहा है अभी के time में public provident fund में जिसकों PPF के नाम से भी जानते हैं इसमें 7.1% है किसान, विकास, पत्र, योजना में आपको 7.5% का interest मिल रहा है महिला संबान saving certificate में 7.5% है सुकन्या समरध्धी account scheme में 8.2% का interest rate मिल रहा है अब आप सोच रहोगे कि ये तो हमने सारे interest rate बता दिया इसके बारे में अगर हमें जानना हो तो आप कैसे जानोगे तो अगर आपको किसी भी scheme के बारे में जानकारी चाहिए आप हमें comment box में जरूर बताएं उसके उपर हमें dedicated video बना देंगे जिससे आपको एक like पता चल जाएगा कि कैसे हम इस account को open करेंगे कैसे हमें interest मिलेगा कैसे इसका calculation होगा तो लहार के लिए मैं आपको example के लिए दिखा देता हूँ कि अगर आप time deposit करते हो तो time deposit में आपको किस तरह से interest मिलता है इसमें आपको हर साल interest जो है आपके account में credit हो जाता है तो इसको हम like calculation टड़ लेते हैं कि आप 10 lakh रुपए जमा करते हो ठीक है 10 lakh रुपए जमा करते हो 5 साल के लिए जिसमें interest आपको 7.5% मिल रहा है 5 साल के लिए आपने जमा कर दिया तो इसमें जो आपको total value मिलेगी वो 14,35,000 की हो जाएगी total interest इसपे आपको 5 साल में जो मिलेगा वो 4,35,629 रुपए है यह आपको हर साल credit होगा यानि कि यह total 5 साल का है अगर आप देखोगे तो आपको हर साल 87,125 रुपए आपको हर साल account में credit हो जाएगे अगर आप यह इस तरह से account को open करते हो जिसमें maximum deposit करने की कोई limit नहीं है and minimum deposit की बात करते हैं तो आप 1000 रुपए से इसमें deposit शुरू कर सकते हो तो यह हमारा हो गया time deposit scheme का पूरा का पूरा व्योरा पूरी information आप कह सकते हो जिसमें आप थोड़ी बहुत चीज़े जाएगे इसको आप किसी भी post office में जाके open करा सकते हो इसमें age criteria क्या है यह सारी चीज़े आपको हम एक dedicated video बनाकर उसमें बता देंगे and आपको किस scheme के बारे में जानना है वो आप हमसे comment box में ज़रूर शेयर करिए बहुत सारी government scheme साती है जिसमें आप 100% trust कर सकते हो and अपना पैसा deposit कर सकते हो जिसमें आपको बहुत सारी सुविधाय भी देखने को मिलती है आज के समय में जो आप 100% security जिसमें deposit करते हो अमीद करूँगा मेरा यह video आपको पसंद आएगा मेरा यह video का ऐसा लगा हमें comment box में चुरूर बताएं इसी तरह की interesting videos देखने के लिए हमारे channel को subscribe करें धन्यवाद दोस्तों